दोस्तों जब से अभिनेता पुनीत राजकुमार के दुखद निधन की खबर सामनी आए है तब ही से जनता शौक में जूपी हुई है लोगों को यकीन ही नहीं हो रहा कि अभिनेता पुनीत राजकुमार अब उनके बीच नहीं रहे मगर क्या करे जहां जनता इस दुख को सहन नहीं कर पा रही है तो वहीं अब बॉलिवुड और टॉलिवुड स्टारों का भी यही हाल हो चुका है जी हाँ जब से इन दो इंडस्ट्री वाले सितारों को पता चला कि अभिनेता पुनीत राजकुमार अब उनके बीच मौजूद नहीं रहे तब ही से वो सभी अपने दर्द को सोशल मीडिया पर शेर किये जा रहे हैं इसलिए आज इस वीडियो में हम आपको बॉलिवुड और साउथ इंडस्ट्री के सितारों के दिये गए रियक्शन से रूबरू कराएंगे कि आखिरकार उन्होंने पुनीत की मौद पर क्या क्या कहा आईए देर न करते हुए स्टार्ट करते हैं वीडियो को और जल्दी से जानते हैं बॉलिवुड इंडस्टी की टैलेंटिड आदाकारा है काजोल जिन्हें भी 29 अक्टूबर को जब इनकी मौद के बारे में पता चला तो ये सहम गए तब ही तो ये शौकिंग भरा रियाक्शन देते हुए नजराई अभी तो पुनीत बिलकुल गप्रुजवान थे ना तो इन्हें कोई बिमारी थी ना ही कुछ था तो भला इतनी कम उम्र में इनकी मौद कैसे हो सकती है इसलिए तो ये अभी तक सदमे में ही है इस लिस्ट में नमबर 4 पर एक नाम शामिल है अभीनेता राम पुथिनैनी का जो कि इन सितारों की तरह झाई अभीनेता पुनीत की मौत के गम में तूटे हुए है और भगवान से प्रात्ना कर रहे हैं कि भगवान उनकी आत्मा को मोग्ष प्रदान करे इस लिस्ट में तीसरे नमबर पर नाम शामिल हो चुका है अभिनेतरी रश्मिका मंदाना का जो अभिनेता पुनीत की मौत से काफी जादा तूट चुकी है तूकि पुनीत इनके साथ कई फिल्मों में काम किया था मगर अब वह मौजूद नहीं है तो इसलिए वह फिल्म के सेट से जितनी भी इनकी यादे हैं उनके बारे में सोच सोच कर रो रही है बॉलिवूट के सिंगम स्टार ने लिखा तुम्हारी परंपरा जारी रहेगी भगवान तुम्हारी आत्मा को शांती दे पुनीत और मेरी तरफ से तुम्हारे परिवार वाले फैंस को समवेद नाए जी हाँ अभिनेतरी शेहनास गिल भले ही अभिनेता पुनीत राजकुमार से कभी ना मिली हो लेकिन इनकी मौत और उनकी दर्या दिली से इनहें काफी ज़ादा लगा हो गया था इसलिए तो अभिनेता पुनीत राजकुमार के दुनिया से जाने का इनहें भी बहुत ही ज़ादा गम हो रहा है तब ही तो ये काफी ज़ादा परिशान है तो दोस्तों आज पुनीत राजकुमार के निधन के बारे में क्या कहना चाहते हैं आप आप हमें कॉमेंट में ज़रूर बताएं और साथ ही एंटरेटेन्मेंट जगत से जुड़ी ऐसी ही जानकारी प्राप्त करने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूल है